जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार thelogicalscience में। मैं हूं आलोक सिंह आतिश और उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही हो। आप लोगों का बहुत ही लंबे समय से ये इंतजार था कि गुरुजी आप डिजिटल बोर्ड पे कब से क्लास लेंगे, डिजिटल बोर्ड पे एक वीडियो बनाइए। तो मेरे मित्र, ये डिजिटल बोर्ड आप सबों को समर्पित है और आप सबों के क्लास के लिए ही। हाँ, कुछ देरी ज़रूर हुई है क्योंकि चीज़ों को लाना पड़ता है, फिर लगाना पड़ता है और ये सारी चीज़ हम पे नहीं होता है, दूसरे आदमी पे भी कहीं ना कहीं डिपेंड होता है, तो जिस वजह से थोड़ा सा देरी हो गया है। लेकिन जो सेटअप का कंप्लीट काम था वो पूरी तरह से हो चुका है। अब कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, कहीं से कोई शिकायत नहीं है सर, एक रुपया का भी नहीं कि आज ये नहीं है तो आज माइक सपोर्ट नहीं कर रहा है, आज लाइट नहीं है, ऐसा कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। सेटअप आपका पूरी तरह से तैयार है और कल से हम लोग अपने क्लासेस को भी कंटिन्यू करें। जी हाँ, बहुत सारे मित्र तो ये भी कह रहे थे कि गुरुजी लगता है अब मेला के बाद ही क्लास लेंगे। तो भाई मेरे, थोड़ा सा चीज़ों को एडजस्ट करने में टाइम लग जाता है और क्लासेस आपका मेला के बाद चालू होगा, ऐसा आप क्यों सोच रहे हैं? क्योंकि आप सबने मिलकर के इस परिवार को बनाया है और जब तक आपको फ़ायदा नहीं होगा तो आप इस परिवार में क्यों रहेंगे? बहुत ज़्यादा हताश होने की ज़रूरत नहीं है सर, आपकी क्लासेस कल से कंटिन्यू हो जाएगी। आज जो कुछ भी काम था वो पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है। टेस्टिंग भी था बोर्ड का, चूँकि ये नया है तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमको भी नहीं आता है। जैसे कि मैं सोचा था कि लाइव आऊँगा और आप सबों के साथ अपने इस रूम को भी साझा करूँगा, लेकिन लाइव करने के लिए मुझे आ नहीं रहा है, वो थोड़ा देर में पता चल जाएगा। लेकिन आप सबों के साथ एक बार इंटरेक्शन होना ज़रूरी था, इसलिए मैंने सोचा चलो रिकॉर्ड ही ले लेते हैं सेशन, कोई दिक्कत नहीं है। तो लाइव भी हम लोग देखेंगे, लेकिन आज नहीं देखेंगे क्योंकि हमको आ नहीं रहा है। हाँ, बात जो साफ है वो हम कहेंगे। बाकी सेटअप पूरी तरह से आपका कंप्लीट है, आपकी क्लासेस कल से कंटिन्यू हो जाएगी। और साथ में आप सबों को नवरात्रि की बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। आज से आपका कलश स्थापन हुआ है और नवरात्रि की शुरुआत हो चुकी है और आज से ही आपका जो ये डिजिटल सेटअप है वो भी पूरी तरह से चलने को तैयार है। तो मेरी माँ दुर्गा से यही बस प्रार्थना होगी कि जितने भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं वे सभी जल्द से जल्द सक्सेस करें और साथ ही सफलता के मुकाम पे जल्द से जल्द वो पहुंच पाए। और मेरे मित्र, आप सबों के साथ एक चीज़ और डिस्कस करना चाहूँगा कि चूंकि हमारी क्लासेस जो अभी तक आपको देखने को मिलती थी उसमें अमूमन या तो दोपहर में देखने को मिलती थी या फिर शाम के सात बजे देखने को मिलती थी, रात हो जाता था आठ साढ़े आठ बजे तक देखने को मिलती थी। तो थोड़ा सा आप सबों के साथ क्लास का टाइम भी हम लोग यहाँ पे साझा करेंगे। और अगर हम लोग बात करें आगे के शेड्यूल के, यानी कि यूट्यूब के क्लास टाइम की, आगे के शेड्यूल के यूट्यूब के क्लास टाइम की।
तो जो आपका आगे से यानी कि कल से क्लास टाइम होगा, बहुत मोटा हो गया चला तो गड़बड़ा जाएगा इसे में, अब सही है। अगर हम लोग बात करें क्लास टाइम की जो हम लोग का कल से होने वाला है, तो सर आपको जो क्लासेस मिलेगी वो एक क्लास आपको 10 ए एम में मिलेगी, यानी कि पहला क्लास आपको 10 ए एम मॉर्निंग में मिलेगी, मॉर्निंग में मिलेगी, और साथ ही दूसरा क्लास जो आपको मिलेगा वो साढ़े पाँच पी एम इवनिंग में मिलेगा। दो क्लासेस आपकी यूट्यूब पे चलेगी, जिसमें पहला क्लास जो फर्स्ट क्लास होगा हमारे डे का वो आपको 10 बजे सुबह मिलेगी। अमूमन आपको क्लासेस 12 से 1 के बीच में मिलती थी दोपहर वाली क्लासेस, और शाम वाली क्लासेस 7 बजे मिलती थी। तो मैंने टाइम को थोड़ा सा चेंज कर दिया है। पहला क्लास 10 बजे सुबह मॉर्निंग में होगी और दूसरा यानी कि सेकेंड क्लास जो है वो आपका साढ़े पाँच बजे शाम में होगा। अब आप में से बहुत सारे मित्र कहेंगे कि गुरुजी इस दोनों क्लास में आप क्या कराएंगे, इस क्लास का ड्यूरेशन क्या होगा, इसका मोड क्या होगा, रिकॉर्डिंग होगा या फिर लाइव होगा। ये दोनों ही क्लासेस आपका रिकॉर्डेड है, ये दोनों ही क्लासेस जो है आपका वो रिकॉर्डेड है। ये भी रिकॉर्डेड रहेगा सर और ये भी रिकॉर्डेड रहेगा। मैंने सोचा है कि आगे जितने भी एग्जाम हैं उन सभी को मद्देनजर रखते हुए साइंस के जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं या न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इस दो क्लास में उसको पूरी तरह से कंप्लीट करा दिया जाए यूट्यूब पे। अब नेक्स्ट बात आती है, क्योंकि बहुत सारे मित्र लगातार परेशान भी थे कि गुरुजी बिहार एसएससी में भी तो साइंस के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, तो बिहार एसएससी का साइंस हम लोग कैसे करेंगे। तो मेरे मित्र बिहार एसएससी के लिए, बीएसएससी के लिए जो साइंस की क्लासेस होगी, बिहार एसएससी के लिए जो साइंस की क्लासेस होगी, ये आपका लाइव क्लास होगा, ये आपका लाइव क्लास होगा। हाँ, इसका टाइम मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका टाइम रहेगा ये रात को 9 बजे से लेकर के 10 बजे तक। बिहार एसएससी के लिए जो हमारी क्लासेस यूट्यूब पे चलेगी वो लाइव होगा 9 से 10 के बीच में। आप कहेंगे सर ये क्लासेस कब से चालू होगी, तो ये क्लासेस जो है आपका इसी वीक में चालू होगी। इसका कंटेंट पे काम चल रहा है, थोड़ा सा काम और बचा हुआ, तो वो जैसे ही फाइनल होता है हम आपको इसी वीक में इस क्लास के डेट के बारे में जानकारी दे देंगे। हाँ, टाइम मैंने बता दिया है कि जो बिहार एसएससी का साइंस होगा वो 9 से 10 पीएम के बीच में होगा, लाइव होगा, ध्यान में रखिएगा। अब लाइव पढ़ाने में कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि पहले क्या होती थी सर कि क्वेश्चन हमको लगाने का कोई जुगाड़ नहीं था, अब तो सर पूरा जुगाड़ ही जुगाड़ है, जितना मर्जी क्वेश्चन उतना लगा सकते हैं। तो लाइव क्लासेस में पहले बहुत ज़्यादा टाइम टेकन हो जाता था, वो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था और क्वेश्चन भी हम लोग ज़्यादा नहीं कर पाते थे। लेकिन अब जो लाइव क्लासेस होगी उसमें आपका क्वेश्चन और कंटेंट दोनों ही भरपूर मात्रा में आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है सर, और हम उम्मीद करेंगे कि आप सभी लाइव में जरूर जुड़ेंगे। तो बिहार एसएससी वाली क्लासेस का जो डेट है मैं इसी वीक में अनाउंस कर दूंगा, इसका डेट मैंने फाइनल नहीं किया है। हाँ, कंटेंट पे काम चल रहा है, मैंने टाइम फाइनल कर दिया है, ये टाइम 9 से 10 पीएम के बीच में लाइव होगी। बाकी के ये जो दो क्लासेस हैं जो आपको सुबह 10 बजे मिलेगी और शाम के साढ़े पाँच बजे मिलेगी, ये आपका कल से यानी कि ट्यूसडे से कंटिन्यू हो जाएगा, ट्यूसडे से कंटिन्यू हो जाएगा। तो आप सभी परेशान नहीं होंगे कि सर क्लासेज कब से होगी, क्या होगी, नहीं होगी। हाँ, कुछ मित्र ये भी कह रहे थे कि गुरुजी जो ग्रुप डी एग्जाम का लास्ट फेज बचा है उसके लिए उसके लिए भी आप कुछ करवा दो, तो बिल्कुल हमारे माइंड में है और मेरी पूरी कोशिश है, हम कंटेंट तैयार करवा रहे हैं। जितने भी आपके डायग्राम वाले क्वेश्चन हैं, जितने भी आपके एनसीईआरटी में डायग्राम वाले क्वेश्चन हैं, उन सभी को हम एक ही लेक्चर में पूरी तरह से कंप्लीट करा देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन डायग्राम वाले नहीं हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों मिला करके। तो आपका दो या तीन लेक्चर होगा, वो आपका कंटिन्यू डला करके डायग्राम वाला क्वेश्चन एक समस्या बना हुआ है वो खत्म हो जाएगा। एक चीज और, बहुत सारे मित्र जो ग्रुप डी का एग्जाम दे रहे हैं उनको इलेक्ट्रिसिटी में प्रॉब्लम था, इलेक्ट्रिसिटी के न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम था, तो सर इसके लिए भी मैं सोच रहा हूं, और जो मैंने कल से आपको दो वीडियो का नाम बोला है उसमें आपका ये चीज़ भी क्लियर हो जाएगा, तो ग्रुप डी वालों को भी सहूलियत मिल जाएगी और आगे जो आपका अपकमिंग एग्जाम है उसको उसके लिए भी आपका बेस्ट हो जाएगा। तो आपका जो पूरी तरह से टाइमिंग होगा कल से वो यही रहेगा सर, एक वीडियो आपको सुबह दस बजे मिलेगी और दूसरी वीडियो आपको शाम में साढ़े पाँच बजे। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी इस चीज़ को समझ पाए होंगे। मिलते हैं हम लोग फिर अपने अगले वीडियो सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.